नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है यूट्यूब चैनल SK technovation पर। सो फॉर्म में जो है कि काफ़ी लोगों से जो है कि गलतियां हो रखी हैं या कर रहे हैं या हो जा रही हैं, जैसे भी गलती से हो जा रही है। उसके बाद एक सवाल आप लोगों का लगातार जो है कि देखने को मिल रहा है, कमेंट में भी पूछ रहे हो आप लोग, कुछ लोग पर्सनल पूछ रहे हैं कि सर करेक्शन कब से कर सकते हैं। आप सभी को मालूम है फॉर्म में आप गलती कर दोगे उसके बाद आप उसको में सुधार कर सकते हो, यानी कि करेक्शन कर सकते हो। तो काफ़ी ज़्यादा डाउट है, मतलब हर कैटेगरी वालों को डाउट है कि जनरल वालों के लिए करेक्शन कब से होना है, जो है कि एस सी एस टी के लिए कब से सुधार होगा, ओबीसी वाले कब से अपना फॉर्म में करेक्शन कर सकते हैं। उसके बाद बीच में आप देख रहे हो टाइम टेबल भी कई बार बदल गया। तो अभी जो है कि आपके मन में, सभी के मन में एक ही डाउट है कि आप करेक्शन मान लो आपसे गलती हो गई तो आप कब तक कर सकते हो, मतलब एग्जैक्ट डेट क्या होने वाली, कब से करेक्शन का आपको मौका मिलेगा, पोर्टल कब से करेक्शन का खुलेगा। तो वो इस वीडियो में हम लोग पूरा प्रॉपर आपको मतलब डिस्कस करेंगे, आपके साथ पूरा शेयर करूंगा। मैं जनरल के लिए बता दूंगा, ओबीसी के लिए भी बता दूंगा, एससी एसटी के लिए भी बता दूंगा। यहाँ पर आप डेट भी देख पा रहे हो, थंबनेल में आपको डेट दिखाई दे रही होगी पाँच फरवरी, दो फरवरी, बारह फरवरी। तो किसके लिए कौन सी डेट होने वाली है, यही डेट है जो आपकी स्क्रीन पर देख पा रहे हो, यही वो डेट है जिसमें आप करेक्शन कर पाओगे। लेकिन आपके लिए जानना ही जरूरी है कौन सी तारीख किसके लिए अप्लीकेबल है, मतलब आपको ये जानना पड़ेगा कि पांच फरवरी ओबीसी के लिए है या किसके लिए है, एससी एसटी के लिए कौन सी तारीख है। ये सारी चीजें इस वीडियो के अंदर हम लोग डिस्कस करेंगे। वीडियो में पूरा आखिरी तक बने रहना, पूरा चीज समझाऊंगा आपको नोटिस के साथ, न्यूज के साथ। तो वीडियो को पूरा लाइक कर दो सभी लोग फटाफट, और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जितने भी आपको यूपी scholarship की सही अपडेट्स पानी है, मैं बार बार बोलता हूँ तुरंत सब्सक्राइब कर लो, क्योंकि आप कोई भी नोटिफिकेशन या कोई भी अपडेट मिस नहीं करना चाहोगे। तो चलिए चलते हैं, लाइन से देखते हैं। तो सबसे पहले हम लोग बात करेंगे जनरल, ओबीसी और माइनॉरिटी के लिए। ये तीन कैटेगरी के लिए एक सेक्शन में लोग आते हैं। तो जनरल, ओबीसी, माइनॉरिटी के लिए, हाँ यहाँ पर स्टार्टिंग में एक और चीज बता दूं, अभी हम प्री मैट्रिक की बात नहीं कर रहे हैं, नाइन टेंथ की क्लासेस की बात नहीं कर रहे हैं, हम नाइन टेंथ के ऊपर वाले क्लासेस की बात कर रहे हैं, यानी कि post matric अदर में इंटरमीडिएट, यानी कि नाइन टेंथ के ऊपर वाली जितनी भी क्लासेस हैं वो सारी इसमें आ जाएंगे, उनके लिए करेक्शन की बात कर रहे हैं। तो सबसे पहले जो कैटेगरी आती है वो आती है जनरल, ओबीसी, माइनॉरिटी। देखो काफी लोगों को नोटिस पर विश्वास नहीं होता है, काफी लोग ऐसे हैं, तो उनके लिए न्यूज भी मैं लेकर आ गया हूं ताकि उनको न्यूज से क्लियर हो जाए। यहाँ देखो, ये तो आपको पता ही चल चुका होगा कि जो 18 जनवरी तक है वो खुला रहेगा पोर्टल। देखो लिखा है ना, अब 18 जनवरी तक खुला रहेगा छात्रवृत्ति पोर्टल, 22 तक जमा करें हार्ड कॉपी। तो इसी में करेक्शन के लिए भी लिखा गया है कि आप करेक्शन कब से कब तक कर सकते हो। यहाँ पर देखो ये 12 जनवरी की न्यूज है, ये देखो देखो 18 जनवरी तक ऑनलाइन आवेदन कर सकेंगे और 22 जनवरी तक हार्ड कॉपी शिक्षण संस्थान में जमा करना होगा। कोई त्रुटि होने पर 12 फरवरी से लेकर 15 फरवरी तक सुधार कर शिक्षण संस्थान में जमा करना होगा। तो यहाँ पर आपको करेक्शन का देखो डेट मिल गया, यहाँ पर नीचे उन्होंने दोबारा जो है डिटेल में समझा दिया है कि अगर मान लो फॉर्म में कोई त्रुटि हो गई, ये किसकी बात कर रहे हैं, यहाँ पर मैं रिपीट कर दूंगा, ये सिर्फ और सिर्फ जनरल, ओबीसी और माइनॉरिटी के छात्र हैं जो इस कैटेगरी से आते हैं। जनरल मतलब होता है सामान्य वर्ग, ओबीसी मतलब पिछड़ा वर्ग और माइनॉरिटी मतलब अल्पसंख्यक वर्ग। आप इन कैटेगरी से आते हो तो आपके लिए जो डेट है वो स्क्रीन पर आपके सामने है। देखो तेईस जनवरी तक शिक्षण संस्थान में आप हार्ड कॉपी जमा कर सकते हो। अगर मान लो आपके फॉर्म में कोई गलती हो गई तो देखो चिन्हित व त्रुटिपूर्ण आवेदनों मतलब कि अगर आपके फॉर्म में कोई गलती है तो 12 फरवरी से लेकर 15 फरवरी तक सुधार करके शिक्षण संस्थाओं में जमा किया जा सकेगा। मतलब यहाँ पर आप डेट देख पा रहे हो, आपके लिए करेक्शन की डेट क्या हो गई, वो हो गई बारह फरवरी। यही सेम चीज उस नोटिस में भी लिखी हुई है, जो नोटिस मैंने आपके लिए TELEGRAM CHANNEL पर ऑलरेडी शेयर कर दिया था, वो नोटिस में भी सेम ही डेट लिखी हुई है, आपको वो भी दिखा देता हूँ। ये देखो जनरल ओबीसी माइनॉरिटी की ये रही नोटिस सबसे लेटेस्ट वाली जो अभी रिसेंट में जारी हुई है, दिनांक देख सकते हो ग्यारह जनवरी। और किसके लिए है वो भी देख सकते हो, सामान्य, पिछड़ा और अल्पसंख्यक, यानी कि जनरल ओबीसी और माइनॉरिटी के लिए है। तो इसी नोटिस में आपको सारी जानकारी मिल जाएगी। देखो अगर आपके फॉर्म में मान लो आपने कोई गलती कर दी है तो आप सही कब से कर तक कर सकते हो वो भी आपको दिखाता हूँ। ये देखो बारह नंबर पॉइंट पढ़ो, त्रुटिपूर्ण यानी कि गलती हुए फॉर्म, मतलब त्रुटिपूर्ण का मतलब था आपके फॉर्म में कोई गलती हो गई को छात्रों के स्तर से सही करना। देखो छात्र छात्रा द्वारा किए गए ऑनलाइन आवेदन में हुई त्रुटियों यानी कि गलतियों को छात्र के लॉगिन में दिखाया जाना वह छात्र द्वारा त्रुटियों को ठीक करना, वो होगा बारह फरवरी से लेकर पंद्रह फरवरी। तो ये डेट आप लोग नोट कर लें, जितने भी जनरल ओबीसी माइनॉरिटी के छात्र हैं ये इनके लिए आपके लिए डेट कंफर्म हो गई, बारह फरवरी से लेकर पंद्रह फरवरी तक आप लोग अपने फॉर्म में सुधार कर सकते हो। अब बात करते हैं S C S T category के लिए, उनके लिए सुधार की क्या तारीख होने वाली है। मतलब अगर आप मान लो S C S T category से आते हो और नाइन टेंथ के ऊपर की हम बात कर रहे हैं तो उनके लिए डेट क्या होने वाली है उनके लिए भी आपको दिखा देता हूँ। देखो आप सभी को मालूम है एस सी एस टी का दो राउंड में हो रहा है, दो राउंड में मतलब आवेदन भी हो रहा है, दो राउंड में सब कुछ हो रहा है। तो सेम चीज यहाँ पर भी होगा, दो राउंड में करेक्शन होगा। जिन छात्रों ने जिन छात्रों ने मतलब इकतीस दिसंबर तक अपना फॉर्म पूरा कर लिया है, हम अभी सिर्फ एस सी एस टी की बात कर रहे हैं, तो एस सी एस टी वाले छात्र ध्यान से सुने और पूरा अपना मतलब नोट कर लें अगर आपको नोट करना हो तो। देखो प्रथम चरण यानी कि जिन छात्रों ने इकतीस दिसंबर तक अपना फॉर्म पूरा किया, ये हम एस सी एस टी की बात कर रहे हैं, एस सी एस टी के जिन छात्रों ने अपना फॉर्म इकतीस दिसंबर तक पूरा आवेदन करके हार्ड कॉपी सबमिट कर दी है तो उनके लिए जो सुधार होना है वो डेट आपको मैं दिखा देता हूँ वो कहाँ से है। ये देखो ग्यारह नंबर पॉइंट कि जो जिन्होंने इकतीस दिसंबर तक फॉर्म अपना कंप्लीट कर लिया था एस सी एस टी वाले, उनके लिए जो करेक्शन का विंडो खुलेगा वो खुलेगा दो फरवरी से लेकर नौ फरवरी के बीच में। यहाँ देख लो लिखा हुआ है, आप साफ पढ़ भी सकते हो कि छात्र छात्रों द्वारा किए गए ऑनलाइन आवेदन में हुई गलतियों को आप ठीक करना और प्रदर्शित करना, वो चलेगा आपका दो फरवरी से लेकर नौ फरवरी के बीच में। तो ये हो गए पहले राउंड के एस सी एस टी के छात्र। अब वो एस सी एस टी के छात्र जिन्होंने इकतीस दिसंबर के बाद में आवेदन किया है, मतलब अभी आवेदन कर रहे हैं या जो अभी मतलब पहले कर चुके हैं इकतीस दिसंबर के बाद, उनके लिए आएंगे वो सारे द्वितीय चरण में। उनका जो करेक्शन होगा वो भी मैं आपको दिखा देता हूं ताकि आपको बार बार पूछना ना पड़े। वो आपको यहाँ पर देखो चौबीस नंबर पॉइंट को देखो, यहाँ पर आपको मिल जाएगा जवाब कि जो छात्र सेकेंड राउंड में उनको जो है अपना जो है करेक्शन करना, सुधार किया जाना, वो होगा छब्बीस अप्रैल से लेकर तीन मई तक। तो आप यहाँ पर इसको भी नोट डाउन कर लो कि अब एक बार मैं यहाँ पे समराइज करता हूँ जितने भी post matric other than intermediate के हैं, तो तीन कैटेगरी मैंने अभी आपको बताया कौन कौन सी तीन कैटेगरी। एक हो गई जनरल ओबीसी माइनॉरिटी के छात्र, तो उनके लिए जो करेक्शन की तारीख है वो आपको मैंने बताया बारह फरवरी से पोर्टल खुलेगा पंद्रह फरवरी तक। और दूसरे आते हैं एस सी एस टी के वो छात्र जिन्होंने इकतीस दिसंबर तक आवेदन किया है, उनका दो फरवरी से पोर्टल खुलेगा। तीसरे आते हैं एस सी एस टी के वो छात्र जिन्होंने इकतीस दिसंबर के बाद आवेदन किया है, उनको करेक्शन करने का मौका मिलेगा छब्बीस अप्रैल के बाद। तो ये तीनों डेट थी post matric के जितने भी छात्र हैं, मतलब नौवीं दसवीं के ऊपर वाले, वो सारी डेट यहाँ पर आपके सामने स्क्रीन पर अभी मैंने डिस्कस कर दी। आप चाहो तो नोट डाउन कर सकते हो, याद कर सकते हो, या फिर नोटिस में भी अगर आप पढ़ना मतलब ध्यान से पढ़ोगे तो आपको ये जवाब मिल जाएंगे, सारे उस नोटिस के अंदर जवाब होते हैं।
तो ये हो गए हमारे पोस्ट मैट्रिक वाले छात्र। अब बात कर लेते हैं प्री मैट्रिक, यानी कि नौवीं दसवीं के छात्रों का सुधार कब से होगा। वो सारे एक ही कैटेगरी में आते हैं, उनके लिए कोई अलग अलग कैटेगरी की डेट जारी नहीं की गई है। तो प्री मैट्रिक वालों का भी मैं दिखा देता हूँ, उनका जवाब भी इसी नोटिस में मिल जाएगा। ये है प्री मैट्रिक वालों का नोटिस जो उनके लिए आया हुआ था। यहाँ देख भी पाओगे कि पूर्व दसवीं यानी कि कक्षा नौ दस के सारे कैटेगरी, मतलब इसमें सारे कैटेगरी का ही एक में ही नोटिस है प्री मैट्रिक के छात्रों का। तो इनका जो सुधार किया जाना वो भी मैं आपको दिखाता हूँ, वो यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा। ये देखो सात नंबर पॉइंट पे त्रुटिपूर्ण आवेदनों को छात्रों को इस तरह से सही किया जाना, मतलब कि आपके फॉर्म में अगर कोई गलती हो गई है तो ऑनलाइन आवेदन में की गई त्रुटियों को नौवीं दसवीं के छात्र पांच फरवरी से लेकर दस फरवरी के बीच में सही कर सकेंगे। तो प्री मैट्रिक के छात्र अपना नोट कर लें, उनका डेट है पांच फरवरी से लेकर दस फरवरी। तो ये हो गई चारों सभी के लिए डेट, जितनी भी करेक्शन की डेट थी, तो जिन्होंने फॉर्म में गलती कर दी है उम्मीद करता हूं उन्होंने अपनी डेट नोट कर ली होगी, उनको समझ में आ गया होगा कि इनके लिए कौन सी डेट है। मैंने लाइन लाइन से धीरे धीरे आपको पूरा समझा दिया, इसीलिए यहाँ पर आप लोग देख पा रहे हो अलग अलग डेट, पांच फरवरी, बारह फरवरी, दो फरवरी, सबका मैंने आपको मीनिंग बता दिया। दो फरवरी है आपकी प्री मैट्रिक वालों के लिए, नौवीं दसवीं के लिए, बारह फरवरी है जनरल ओबीसी माइनॉरिटी के छात्रों के लिए, और पांच फरवरी है एस सी के छात्रों के लिए। तो ये थी पूरी करेक्शन की जानकारी, उम्मीद करता हूं आपको इन्फॉर्मेटिव लगी हो, सारी चीजें आपको समझ में आ गई हो। वीडियो को लाइक करके जाना और कोई डाउट हो तो कमेंट में भी पूछ सकते हो, TELEGRAM GROUP पे भी पूछ सकते हो, INSTAGRAM पे भी पूछ सकते हो। मैं आपके लिए हर जगह अवेलेबल हूँ, सबकी लिंक आपको कमेंट में भी मिल जाएगी और डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। सो चलिए गाइस, इस वाले वीडियो में इतना ही। Thank you for watching, stay tuned to SK TECHNOVATION.